हेलो ऑल, जय महाराष्ट्र। आप सबका स्वागत है फिर से एक बार English Grammar की सीरीज में। आज हम फिर शुरू करने जा रहे हैं Class 10th के लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो सभी के लिए है एक्चुअली, Punctuations. सबका फेवरेट, सबका इजी, क्योंकि इसके बारे में बहुत बार हम बातें कर चुके हैं, लिखते भी हैं और पढ़ते भी हैं अपने चैप्टर्स में। चलिए जानते हैं कौन कौन से प्रकार के Punctuations होते हैं जो आपको एग्जामिनेशन में आने की you know chances है। बघूयात की उद्गारवाचक चिन्ह नेमकं काय असतात। ओके, punctuation मार्क, ज्याला मराठीमध्ये उद्गारवाचक चिन्ह असं म्हणतात। So let's try to understand here what is punctuation here. So let's go here and try to understand क्या पढ़ेंगे आज। Punctuation होता क्या है वो एक बार देखेंगे, उसके बाद कॉमा देखेंगे, फुल स्टॉप है, then semi colon है, then colon है, then inverted commas है, कोटेशन मार्क्स है, then question mark है, then exclamatory exclamation marks है, then apostrophe है, then the dash है एंड हाइफन है। ओके, ये सारी चीजें आज हम यहाँ पे करेंगे। टोटल 11 है। uh, देखते हैं, चलो फाइंड आउट करते हैं। तो punctuation होता क्या है? Punctuation मतलब या ये इस प्रकार की एक system of using certain you know कुछ मार्क्स होते हैं, कन्वेंशनल मार्क्स होते हैं जो हम सेंटेंस में यूज करते हैं। वो कभी-कभी होता है you know kind of separate करना सेंटेंस को, या फिर elements such as you know phrases को, uh, या फिर बात करें क्लॉजेस को। इस तरह से जो हम ये punctuation मार्क यूज करते हैं, uh, यहाँ पे clarify the meaning of the sentence. इससे ना सेंटेंस को एक मीनिंग आ जाता है। It also brought you know कि कुछ कहाँ पे रुकना है तो जंक्चर आ गया, कहाँ पे पॉज लेना है। Okay, some of the commonly use you know punctuation marks हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो कॉमनली यूज होता है। वैसे तो punctuation मार्क काफी ज्यादा है, लेकिन हम यहाँ पे जो कॉमनली यूज होता है और जो आपके एग्जामिनेशन में आने की काफी चांसेस है वो यहाँ पे देखेंगे। तो पहला वाला है कॉमा, सबको पता है कॉमा। कॉमा क्या होता है? कॉमा रिप्रेजेंट करता है कि short pause in a sentence. मैं कहना चाहता हूं कि तुम अच्छा करो, कहना चाहता हूं कि आ गया ना, पॉज आ गया। तो during the picnic, during the picnic भाई क्या, we danced, sang and played the whole day. तो मैंने यहाँ पे ड्यूरिंग the picnic के बाद लिया हुआ है भाई पॉज, फिर मैंने कुछ एक्टिविटी बताई, फिर लिया एक पॉज, फिर मैंने कंप्लीट किया मेरे सेंटेंस को। ये है कॉमा का काम। ओके, नेक्स्ट कॉमा का काम, क्या बात है। ओके, फुल स्टॉप, सबको पता है फुल स्टॉप क्या है। फुल स्टॉप मतलब क्या कि भाई सेंटेंस खत्म हो गया, गाड़ी बंद। एंड ऑफ द सेंटेंस में हम फुल स्टॉप, फुल स्टॉप अभी यूज करते हैं। अ न्यू सेंटेंस होता है उसके बाद वो बिगिन होता है, शुरू होता है। ओके, एंड ये दो सेंटेंस को सेपरेट भी करते हैं। जैसे, जैसे मेरा नाम, okay, my name is Priya, okay, I study in class 5। Okay, मेरा नाम प्रिया है और मैं क्लास 5 में पढ़ती हूँ। तो यहाँ पे मैंने मेरे बारे में इंफॉर्मेशन दी, लेकिन दो सेंटेंस में अलग-अलग इंफॉर्मेशन है जो यहाँ पे मैंने दी हुई है। ओके, और उन दोनों के बाद मैंने फुल स्टॉप लगाया है। नेक्स्ट है आपका सेमीकोलन। अब सेमीकोलन क्या है आपने बहुत को पता होगा, ये कॉमा के बाद आने वाला है। देखो क्या है, semicolon represent a pause that more significant है, क्योंकि उसके बाद मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज कहने जा रहा हूँ। Okay, significant than the pause represented by the comma. Comma क्या होता है भाई, थोड़ा सा पॉज लेना और बातें करना, लेकिन सेमीकोलन काफी इंपॉर्टेंट। देखो बात करते हैं, it can be use separate to closely related independent clauses. दो जो इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स है या फिर सेंटेंसेस है उनको अलग करने का काम यहाँ पे सेमीकोलन करता है। ओके, एंड ये जो क्लॉज है next to semicolon begins with a लोअर केस लेटर, ओके, या लोअर केस लेटर से ही बिगिन होता है, कोई यहाँ पे अपर केस लेटर नहीं होता, लेकिन किसी अदर हालत में, मतलब क्या कि यहाँ पे आई यूज किया या फिर नाउन यूज किया, तब जाके यहाँ पे क्या हो सकता है कि मैं कैपिटल लेटर यूज करूँ, नहीं तो सेमी कोलन के बाद हमेशा स्मॉल लेटर से ही एक नेक्स्ट जो उसका पार्ट है वो शुरू होता है। ओके, जैसे Ravi is a great player, Ravi एक ग्रेट प्लेयर है। Okay, we all cheer for him during his matches, हम सभी लोग उसके लिए चीयर करते हैं उसके मैचेस में। तो यहाँ पे दो सेंटेंसेस दिए गए, लेकिन पहले तो रवि के बारे में कही गई कि Ravi is a great badminton player है, हाँ है, तो क्या, तो we all cheer for him during his matches. अब देखो, we too have been long time buddies, हम काफी सालों से एक यू नो बडीज है, मतलब दोस्त है। Okay, I have left the native town now, but, but we stay, but we still stay in connect, ये वही बात कहेंगे। तो सेमीकोलन का यहाँ पे यूज किया गया है नेक्स्ट सेंटेंस शुरू करने के पहले। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट कोलन। ये कोलन क्या होता है? ओके, ये दो ऐसे डॉट होते हैं, ये क्या होता है? ये एक पॉज ही है एक प्रकार का, लेकिन ये पॉज कैसा है? ये pause represented by a colon. अब ये क्या है? मोर कंप्लीट है। अब ये पॉज की तरह नहीं कि छोटा पॉज लिया नए सेंटेंस शुरू कर दिया, ये कंप्लीट पॉज ही आप ले रहे हो। ओके, अब ये पूरा पॉज आप ले रहे हो, तो जनरली ये पॉज कब लिया जाता है? जब आप लिस्ट बनाते हो किसी चीज की, जब आप कोटेशन यहाँ पे लिखते हो, ओके, या कोई एक्सप्लेनेशन यहाँ पे होता है। ओके, जैसे my mom said dot dot eat your dinner first and then play, तो उसने कुछ कहा। Okay, today's menu, okay, today's menu अगर यहाँ पे आ गया, क्या क्या है? डंग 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 डंग, इडली डोसा सांभर वड़ा जो भी है कुछ, समझ रहे हो? ओके, ये वाली बात है। अब आगे चलते हैं, बात करते हैं inverted comma and quotation mark की। अब क्या है ये इन्वर्टेड कॉमा जो है ये यूज होता है, ये डिमार्केट मतलब यू नो यूज होता है कोट्स के लिए, कुछ फेमस कोट्स वगैरह तो उनके लिए हम बताते हैं। ओके, या फिर कोटेशन मार्क्स यूज होते हैं कॉमनली जो डायरेक्ट स्पीच के बारे में, मतलब क्या वो व्यक्ति कह रहा है उसके बारे में हमें बताते हैं। ओके, चलो बात करते हैं। क्या है पहला sentence? Give me your blood I will give you freedom. ये कोटेशन है सुभाष चंद्र बोस जी का, जो यहाँ पे डबल मतलब कोटेशन मार्क में कहा गया है। Okay, the title of Ruskin Bond's latest book is till the clouds roll by beginning again. ये क्या है? ये एक एक्चुअली इन्वर्टेड कॉमा है। ओके, ये बात हमने यहाँ पे करी। अब देखो क्वेश्चन मार्क सबको पता है, क्वेश्चन पूछने के बाद जो आता है उसे क्वेश्चन मार्क कहते हैं। Okay, the symbol that is you know put at the end of any question is called a question mark. Is this book yours? क्या ये तुम्हारी बुक है? क्वेश्चन है तो ऑब्वियसली क्वेश्चन मार्क आ गया। But when there is an indirect question, a question mark is not use. जब वहाँ पे इनडायरेक्ट क्वेश्चन की बात है, I asked her if she had join dance classes, तो वहाँ पे क्वेश्चन नहीं यूज होता, क्वेश्चन मार्क वहाँ पे यूज नहीं होता। क्वेश्चन पूछा क्या है? मैंने उसे पूछा था यार कि क्या होगा कल, मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ क्या, क्या होगा कल? नहीं, मैंने उसे पूछा था कल कि क्या होगा, ये इस तरह से। ओके, तो उस टाइम मैं क्वेश्चन नहीं पूछ रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ कि मैंने और उसे क्वेश्चन पूछा था, है ना। डायरेक्ट क्वेश्चन है, जब डायरेक्ट क्वेश्चन पूछने जा रहा हूँ तो वहाँ पे क्वेश्चन मार्क आएगा, जब इनडायरेक्ट है तो क्वेश्चन मार्क नहीं आएगा। ये इंपॉर्टेंट वाली बात ध्यान रखना। नेक्स्ट, एक्सक्लेमेशन मार्क क्या होता है? ऑब्वियसली एक्साइटमेंट होती है। ओके, द सिंबल ये जो यूज होता है किसी वर्ड, फ्रेज में या सेंटेंस में जो एक्सप्रेस करता है स्ट्रांग इमोशन, ओके, वो आपकी डराने वाली भी होती है, वो एक्साइटमेंट वाली भी होती है, वो हैप्पी वाली भी होती है, वो सैड वाली भी होती है। आ यू स्केर्ड मी, ओके, हाँ यू स्केर्ड मी, तो ये हुआ। ओके, मैं डर गया यार। ओके, तो ये आपने यहाँ पे डबल बार यूज किया। ओके, क्या? एक्सक्लेमेशन मार्क, समझ रहे हो? ओके, हुर्रे आज हम मैच जीत गए, वहाँ पे भी एक्सक्लेमेशन आ गया हुर्रे के बाद। हम्म, चलो नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे कि अ punctuation मार्क एपोस्ट्रोफी। अब एपोस्ट्रोफी क्या है? ये यूज की इंडिकेट करता है इधर पोजीशन, मतलब मेरे, मेरे पास कौन सी चीज उसके बारे में, या फिर you know omission of some letters, मतलब कुछ लेटर्स को मैं यहाँ पे काट रहा हूँ और उसे जोड़ रहा हूँ। ओके, देखो, हम्म, अब क्या है, उसे हम एपोस्ट्रोफी कहते हैं। अब आई हैव, मेरे पास हैव मतलब ये पोजीशन के बारे में बताता है, और यहाँ पे आई हैव की जगह मैंने क्या किया, आई हैव, मैंने एच ए को निकाल दिया और आई हैव यहाँ पे लिख दिया। I have perform several times in a dance competition. तो ये दो यू नो चीजों में यहाँ पे एपोस्ट्रोफी यूज होता है। ओके, ओमिशन या फिर मेरे पास कोई पोजीशन है, पोजीशन मैं अगर बताना चाहता हूँ तो उसे हम एपोस्ट्रोफी यूज करते हैं। डैश, डैश काफी इंपॉर्टेंट है एंड इजी भी है। जो मार्क क्या करता है, you know a mark of information और द आइडियाज, कोई इंफॉर्मेशन आपको बतानी है, कोई आइडियाज आपको बतानी है that are not essential, okay, that are not essential to understand the rest of the sentence. देखो, it is also use to show कि other kind of break in a sentence. I where a comma, sentence in where a comma, semicolon और द यू नो, हम बात करेंगे यहाँ पे कि colon would be traditionally use, जहाँ पे ये यूज करता है, लेकिन हम वो यूज नहीं कर रहे, हम डायरेक्टली बता रहे हैं। कैसे? देखो, हम पूरी इंफॉर्मेशन समराइज कर रहे हैं यहाँ पे। क्या? The Riya lost her family friends in the accident, Riya lost her family friends in the accident, all of them. तो मैंने यहाँ पे यूज किया, ओके, मैंने यहाँ पे यूज किया डैश, ओके, डैश यहाँ पे यूज किया मैंने ऑल ऑफ देम को बताने के लिए, सभी यहाँ पे। नेक्स्ट, अब हाइफन, अब हाइफन डैश थोड़ा सा अलग है। देखो हाइफन के बारे में क्या है। Okay, the hyphen, hyphen is symbol used to join two different words or to form a you know a compound word. Okay, hmm? It is shorter in a length, uh, than a dash. तो होता क्या है, डैश थोड़ा सा बड़ा होता है, ओके, डैश को हम थोड़ा सा बड़ा कहेंगे और हाइफन एक छोटा होता है। ओके, जैसे important, it is important to build a child self esteem. तो यहाँ पे हम बात करेंगे सेल्फ, चलो यहाँ पे लिख लेते हैं, ओके, सेल्फ esteem. तो ये जो है ना, ये हाइफन की तरह बात करता है, जो क्या करता है कि टू डिफरेंट वर्ड्स को इकट्ठा बनाता है और एक कंपाउंड वर्ड तैयार होता है। तो जो कंपाउंड वर्ड तैयार करने का काम करता है उसे हम हाइफन कहते हैं। ओके, नेक्स्ट, अब देखो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस करेंगे। क्या है, रीड। अब यहाँ पे क्या होता है कि आपको एग्जामिनेशन में क्वेश्चन क्या आता है कि आपको एक सेंटेंस दिया गया है जहाँ पे आपको punctuation मार्क पता नहीं है क्या होगा क्या नहीं, आपको इमोशन समझना है उस पर्टिकुलर वर्ड का एंड उसके बाद punctuation मार्क्स लगाने हैं एंड वो सेंटेंस को क्लियर करना है। ओके, चलो, read not to contradict, not to believe into, okay, not to believe but to weigh and consider. अब सेंटेंस की शुरुआत आ रीड से हुई तो ऑब्वियसली यहाँ पे क्या आ गया आपका फुल फॉर्म, कैपिटल लेटर आ गया। Okay, read not to contradict not to believe. अब बिलीव यहाँ पे एक, एक कंप्लीट इंफॉर्मेशन यहाँ पे होती है, तो यहाँ पे आपका छोटा पॉज आ गया, तो आपने क्या लिखा यहाँ पे, हाँ, एक कॉमा दे दिया। But to weigh and consider, full stop यहाँ पे नहीं है तो आपने फुल स्टॉप भी यहाँ पे क्या कर दिया गया, ऐड कर। तो दो चीजें आपने ऐड करी, एक आपने कॉमा ऐड किया और आपने ऐड किया फुल स्टॉप। रेडी? हम्म, चलो, ये आप जितने प्रैक्टिस करोगे ना उतना अपना परफेक्ट होता चला जाएगा। ओके, ओ, अब ओ आ गया तो लॉजिकल वाली बात है, एक्सक्लेमेशन आ गया। Okay, oh doctor please help my child, she cried, doctor do something quickly. अब यहाँ पे कहाँ पे क्या उसको पता नहीं चला, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक सेंटेंस है, ये तो पता चल गया आपको कोई तो कुछ तो कह रहा है। तो यहाँ पे पहले सेंटेंस है, तो यहाँ पे आपने यूज किया डबल कोट। ओके, कुछ बात हो रही है तो ओ, उसके बाद आ गया आपका कॉमा। ओके, डॉक्टर, डॉक्टर ये क्या है, एक एक्सप्रेशन है, दिस अबाउट द एक्सप्रेशन, तो ये एक्सप्रेशन आ गया। तो ओ डॉक्टर एक घबराने वाला एक्सप्रेशन है, तो एक्सक्लेमेटरी आ गया। पी खत्म हो गया वो सेंटेंस, ओके छोटा वाला, पी आपका कैपिटल आ गया। प्लीज हेल्प माई चाइल्ड, अब कॉमा आ गया और ये सेंटेंस इसका खत्म हुआ, तो डबल कोट खत्म हुआ। Okay, she cried, cried sentence खत्म, मतलब ये क्या है, इन, अ, आपका डायरेक्ट स्पीच है, राइट ना। ओके, फुल स्टॉप आ गया। फिर से एक बार वो कुछ सेंटेंस यहाँ पे कह रहा है कि डॉक्टर, फुल स्टॉप कॉमा है, ओके, डू समथिंग क्विकली, कुछ करो क्विकली, फुल स्टॉप और फिर डबल कोट कंप्लीट। इस तरह से तो आपको समझना पड़ेगा इमोशन क्या। और ये जो है ना समझने वाली बात, ये अभी नहीं आएगी, आपको ना बार बार स्टोरीज रीड करना पड़ेगा। आपको अपने जो सारे चैप्टर है आपके पर्टिकुलर टेक्स्ट बुक के, वो आपको खत्म करने पड़ेंगे। ओके, रीड करके, एक रीडिंग, दो रीडिंग, तीन रीडिंग, चार रीडिंग। पोएम मत रीड करो, पोएम समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है कभी कभी। चैप्टर्स रीड करो, क्योंकि चैप्टर्स क्या है, these are nothing but the stories all. Okay, वो रीड करो, उससे आपका ज्यादा फायदा होगा। आपको ये जो है ना कहाँ पे यूज होता है कहाँ पे नहीं यूज होता है, आपको ज्यादा अभी पता चलेगा। Okay, next, it is, it is really my mistake sir, please forgive me said Hari. तो यहाँ पे समझ में आ गया इट इज, तो ये क्या है, कुछ बंदा बात कर रहा है। ओके, वो जो है बात कर रहा है, इट इज यहाँ पे आ गया आपका कोट आ गया, तो इट इज रियली फुल, पहले क्या आ गया आपका कैपिटल लेटर आ गया, it is really my mistake, मैं यहाँ पे क्या पॉज हो गया। फिर सर, ये सर जो है नाउन है तो यहाँ पे एस कैपिटल आ गया। ओके, फुल स्टॉप आ गया। प्लीज फॉरगिव मी, said Hari. तो यहाँ पे sentence complete, double quote and comma and said Hari. Getting direct direct बात हो रही है। Next, okay, I purchase carrots, okay, I purchase carrot beans, potatoes and cheese for today's dinner. तो यहाँ पे दो तीन चीजों के बारे में बात करी गई है। यहाँ पे कैरेट्स के बारे में बात करी गई है, बीन्स है, पोटैटोज है एंड चीज है। अब देखते हैं यहाँ पे क्या बात हो सकती है। ओके, आई परचेज्ड कैरेट्स आ गया कॉमा, बीन्स आ गया कॉमा, पोटैटोज आ गया कॉमा एंड टुडेज। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, टुडे is ना, तो मैंने ई को आई को निकाल दिया और यहाँ पे I S U किया, तो यहाँ पे आ गया मेरा हम्म एपोस्ट्रोफी, राइट ना, और फुल स्टॉप बन गया। इस तरीके से, तो इस तरीके से जगह अगर आप प्रैक्टिस करते रहोगे तो आपका फायदा जरूर होगा। ओके, ये तो मैंने आपको समझा दिया। अब बात करते हैं लास्ट वाला सेंटेंस क्या है, गॉश, ये एक्सक्लेमेटरी वर्ड है। Okay, gosh, relief, gosh, the way she conducts herself in public is just too distressing. Okay, too too distressing. Gosh आ गया आपका जी कैपिटल, आपका exclamatory mark, the way she conduct herself in public is just distressing. तो यहाँ पे भी आपका एक इमोशन आ गया, यहाँ पे एक इमोशन और यहाँ पे एक इमोशन, तो दो इमोशन आ गए, तो आपने दो एक्सक्लेमेटरी मार्क यहाँ पे लगा दिए, बात खत्म। गेटिंग? हम्म, कूल। ओके, तो आज हमने टोटल 11 punctuation मार्क्स यहाँ पे देखे। ओके, देखे। ओके, अब क्या करना है, सेकंड चैप्टर लेना है आपके टेक्स्ट बुक का, सेम इंग्लिश या इंग्लिश मीडियम कोई भी हो सकता है। ओके, सेकंड चैप्टर लेना है। सेकंड चैप्टर के फर्स्ट पेज, फर्स्ट पेज पे जितने भी punctuation मार्क्स के उसकी लिस्ट बनानी है और उनके नेम्स लिखने हैं। Okay, as well as, as well as वो जब लिस्ट बनाओगे तो उसके सामने ना सेंटेंस भी लिखना है। समझो एक punctuation मार्क आपको आ गया, आ, चलो बात करते हैं यहाँ पे कोटेशन मार्क वाले। ओके, तो वो सेंटेंस भी लिखना है ताकि आपको पता चले सेंटेंस। ओके, वो आपको लिखना है, सेंटेंसेस वो लिखने हैं। ये रहा आपका होमवर्क, तो ये ज़रूर करना क्योंकि इससे ना आपकी प्रैक्टिस ज़्यादा होगी। तो ये था आज का होमवर्क और ये था आज का सेशन। आज के सेशन में हमने यहाँ पे क्या punctuation मार्क्स। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, बातें करते हैं और डिफरेंट English Grammar के टॉपिक के बारे में इसी सीरीज में। So till then, tata, bye bye, take care. जुड़ते रहिएगा PW Maharashtra 9th and 10th के साथ। जाते जाते हम क्या कहते हैं, thank you, धन्यवाद, जय महाराष्ट्र, भेटूया परत।